दोस्तों किसी भी स्ट्रक्चर को बनाने से पहले आपको उसकी Drawing रीडिंग आना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों आपने यहाँ पर बिल्डिंग की Drawing रीड करना सीखी होगी, यहाँ पर आपने रोड की Drawing रीड करना सीखी होगी, यानी कि बिल्डिंग के अंदर हमारी जो उसकी जो फुटिंग के जो फाउंडेशन होती है उसके जो प्लान किस तरह से रीड आउट करते हैं, फुटिंग के अंदर जो सेक्शंस होते हैं उसको किस तरह से रीड आउट करते हैं, कॉलम की जो Drawing होती है उसके जो प्लान होगा, सेक्शन होगा उसको किस तरह से रीड करना है, यहाँ पर हमारे बीम के जो सेक्शन होते हैं उसको हमें किस तरह से रीड आउट करना है। तो आपने बिल्डिंग की तो यहाँ पर आपने ज़रूर Drawing को रीड करना सीखा होगा। वहीं आपने अगर हम रोड की Drawing की बात करें तो ज़रूर आपने यहाँ पर Drawing की भी ज़रूर सीखी होगी रोड की। लेकिन दोस्तों आज हम ना कि बिल्डिंग की Drawing की बात करने वाले हैं, ना ही हम यहाँ पर रोड की Drawing की बात करने वाले हैं। आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों यहाँ पर हम overhead tank की, जिसको हम यहाँ पर एलिवेटेड टैंक भी बोलते हैं और इंजी टैंक से भी हम यहाँ पर इसको जानते हैं। तो दोस्तों आज हम इसी की overhead tank के बारे में बात करेंगे, उसकी जो हमारी डिफरेंट डिफरेंट जो फाउंडेशंस होती हैं वो हमारी किस तरह से होती हैं उसके अंदर, और हम उसको किस तरह से रीड आउट करना है, और उसको हमने with the help of the images की अगर आप उसको किस तरह से बिल्कुल एक्यूरेट समझ सकते हो जो हमारी Drawing के अंदर है वो हमारी एग्जीक्यूशन के बाद किस तरह से लगने वाली है, तो हम आपका पूरा आज यहाँ पर डाउट क्लियर करने वाले हैं और आप इस वीडियो के अंदर आज काफ़ी कुछ सीखने वाले हो। तो दोस्तों इस वीडियो में बने रहिएगा। मैं हूं आपका कॉर्पोरेट ट्रेनर अहमद हुसैन। तो चलते हैं इस वीडियो में। तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर हमने दो overhead tank की यहाँ पर Drawing हमने सिर्फ आप लोगों के लिए यहाँ पर ओपन कर रखी है कि आप अच्छी तरीके से यहाँ पर चीज़ों को समझ पाओ। दोस्तों अगर हम सबसे पहले इस वाली overhead tank की बात करें, मैं इसको कुछ इस तरह से कर लेता हूँ। जैसे कि आप इस वाले overhead tank की Drawing देखेंगे तो इसके अंदर आप पूरा ये overhead tank देखेंगे, ठीक है, कि ये मेरा एक पूरा overhead tank बना हुआ है। इसके अंदर हमारी अलग अलग कंपोनेंट्स है जो कि हम आगे के वीडियोस में ज़रूर इसका और एक्सप्लेन करेंगे अच्छी तरीके से कि किस तरह से करना है। तो जैसे कि आप देखेंगे इसके अंदर कि ये जो चीज़ है हमारी, ये हमारी फाउंडेशन है दोस्तों, ठीक है। जैसे कि अगर ये मेरा सेक्शन है और यहाँ पर अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पर आप इजीली देख पाओगे कि यहाँ पर हमारा अलग अलग यहाँ पर फाउंडेशन है। जैसे जैसे कि आप देखोगे यहाँ पर आपने ये जो फाउंडेशन है आपने ज़रूर यहाँ पर बिल्डिंग Drawing के अंदर ये जो फाउंडेशन है ये आपने ज़रूर देखी होगी दोस्तों, आपने ये चीज़ ज़रूर देखी होगी हमारे बिल्डिंग फाउंडेशन के अंदर, जो कि इस फाउंडेशन को हम क्या कहते हैं, ट्रेपेजॉइडल फाउंडेशन हमारी होती है, ट्रेपेजॉइडल फुटिंग आपने ज़रूर देखी होगी। तो दोस्तों इसके अंदर जो हमारी अलग अलग ट्रेपेजॉइडल फुटिंग की फाउंडेशंस दी है, जैसे कि आप देखोगे यहाँ पर तो अलग अलग यहाँ पर हमारी फाउंडेशंस दी हैं, ठीक है। और उसी के साथ साथ दोस्तों आप यहाँ पर ये जो सर्कुलर सर्कल आप देख रहे हो यहाँ पर, जैसे कि आप यहाँ पर जो सर, सर्कल आप देखोगे तो ये बेसिकली जो सर्कल आप देख रहे हो ये हमारा बेसिकली कौन सा प्लान के लिए है, ये हमारा है, हमारा जो टॉप डोम होगा, ये सॉरी जो हमारा बॉटम डोम होगा ये हमारा उसके लिए, क्योंकि यहाँ पर हमको सारी की चीज़ें यहाँ पर हमको लेइंग से देखनी होती हैं। जैसे कि अगर आप देखोगे तो यहाँ पर हमारी चीज़ें हैं, जैसे कि आप देखोगे तो ये वाला जो पार्ट होगा हमारा, ये वाला जो पार्ट सर्कुलर के अंदर होगा इस ये वाला पार्ट जो हमारा सर्कुलर में जाएगा तो ये उसके लिए हमारी चीज़ें आएंगी, ठीक है। तो ये यहाँ पर ये उसका सर्कुलर का सेक्शन हमारा यहाँ पर प्लान हमारा दिया हुआ है। लेकिन वहीं अगर हम सिर्फ फाउंडेशन की बात करें तो आप दोस्तों यहाँ पर देखो कि यहाँ पर हमारी पीसीसी भी डाली जाती है, ठीक है, यहाँ पर हमारी जो फुटिंग है वो भी डाली जाती है। जैसे कि आप देखोगे यहाँ पर ये सारा जो आप डॉटेड्स में देखोगे तो ये मेरी क्या हो जाएगी, ये हमारी हो जाएगी पीसीसी, जो आप यहाँ डॉटेड्स में देख रहे हो। तो ये मेरा क्या हो जाएगा, ये मेरा एक प्लान हो जाएगा। और वहीं आप उसके साइड्स में देखोगे तो यहाँ पर आपका ये वाला जो पार्ट है ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारी फुटिंग हो जाएगी, जो कि हमारी ट्रेपेजॉइडल है। तो ये हमारी इस ट्रेपेजॉइडल शेप के अंदर ये बनाई जाती है। अगर मैं इसका सेक्शन देखूं तो यहाँ पर आप इसका इजीली सेक्शन और प्लान दोनों देखोगे। तो आज जैसे कि आप देखोगे यहाँ पर आपका यहाँ पर प्लान भी है और साथ ही साथ आपका सेक्शन भी। जैसे कि आप देखोगे तो ये मेरा एक प्लान हो गया और इसी का अगर मैं इसको इस तरह से इस तरह से उसको मैं काटता हूँ, यानी कि इस तरह से अगर हम इस एलिवेशन इस प्लान को काटते हैं तो हमें सेक्शन वन वन का सेक्शन यहाँ पर हमें दिखेगा। सेक्शन मतलब दोस्तों अगर हम इसका साइड व्यू जो है हमारा वो हमारा सेक्शन कहलाता है, ठीक है। तो आप जिस तरह से आप देखोगे कि इसके अंदर यहाँ पर हमारा ट्रेपेजॉइडल है, ठीक है। तो आप सबसे पहले जो आप ये डॉटेड लाइन देखोगे, ये वाली जो डॉटेड लाइन है दोस्तों, तो ये हमारी पीसीसी है। दोस्तों यहाँ पर एक काफ़ी बड़ा फ़र्क होता है पीसीसी के अंदर, जो कि मैं आपकी जो एको Drawing है वो भी मैं उसके अंदर आपको मैं बताऊंगा क्या फ़र्क होता है। जैसे कि आप इसके अंदर पीसीसी देख रहे हो तो दोस्तों इसके अंदर जो पीसीसी हुई है हमारी ये वाली पार्ट में, यानी कि सिर्फ मेरी एक फुटिंग के नीचे एक पीसीसी हुई है, ठीक है। तो और लेकिन जो और भी हमारी जो फुटिंग होती है उसके अंदर ज़रूरी नहीं है कि एक फुटिंग के अंदर हो, हो सकता है जहाँ पर हमने पूरा एक्सकेवेशन करवाया उस पूरे के अंदर यहाँ पर पीसीसी होगी। तो यही चीज़ आज हम, आज हम सीखेंगे। तो जैसे कि इसके अंदर आप देखोगे एक फुटिंग के अंदर एक पीसीसी हुई है, तो यहाँ पर जो पार्ट है मेरा, यहाँ पर हमारा जैसे कि एक ये ट्रेपेजॉइडल का जो पूरा पार्ट है, ये मेरा यहाँ पर ट्रेपेजॉइडल का पूरा पार्ट यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। यानी कि ये वाला जो मेरा पूरा पार्ट है, इस पार्ट की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ से लेकर ये जो पूरा पार्ट है ये मेरा यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। ये इस तरह से मेरा ये जो पूरा पार्ट है ये यहाँ पर मेरा हमारा चीज़ आ जाएंगे, ठीक है दोस्तों। अब ये वाला पार्ट कौन सा है, तो ये जो पार्ट हो जाएगा, ये जो आप पार्ट देख रहे हो ये मेरा क्या हो जाएगा, ये मेरा सर्कुलर जो कॉलम है वो मेरा यहाँ पर हो जाएगा, जो कि आप ईजिली यहाँ पर जो सर्कुलर कॉलम है वो आप देख रहे हो, ठीक है। तो इसके अंदर आप देखोगे तो हर एक फुटिंग के नीचे हर एक पीसीसी है, फिर उसके ऊपर हमारी फुटिंग आई है, फिर यहाँ पर हमारा जो पेडेस्टल कॉलम या नेक कॉलम है वो हमारा यहाँ पर आया। उसी के साथ साथ जो मेरा कॉलम है, यानी कि जो मेरा कॉलम दिया हुआ है यहाँ पर मुझे 400 डाया का यहाँ पर दिया हुआ है, जिसके अंदर यहाँ पर मेरी 12 एम एम की रॉड से जो कि 9 नंबर से, और वहीं अगर मैं साइड रिंग की बात करूँ तो यहाँ पर मेरा 8 एम एम का रिंग डला हुआ है, जिसकी जो स्पेसिंग है वो मेरी 190 सेंटर टू सेंटर है, ठीक है दोस्तों। अगर हम इसके सेक्शन में आए तो देखोगे आप यहाँ पर आप देखोगे तो हर फुटिंग के नीचे एक हमारी पीसीसी डली है, हर एक फुटिंग के नीचे हर एक पीसीसी, इस फुटिंग के नीचे पीसीसी है, इस फुटिंग के नीचे पीसीसी है। लेकिन अगर वहीं आप इस वाली Drawing के अंदर देखेंगे ठीक है, तो इस वाले Drawing के अंदर देखेंगे तो बहुत ही आपको अलग मिलेगी। आप देखोगे जितनी भी यहाँ पर मेरी फुटिंग है उन सब के नीचे पीसीसी है दोस्तों। ठीक है, जैसे कि आप देखोगे बहुत ही इंपॉर्टेंट डिफरेंस है। जैसे कि आप देखो यहाँ पर मेरी पीसीसी खत्म हो गई, यहाँ पर मेरी फुटिंग के अंदर पीसीसी खत्म हो गई, फिर इधर साइड मेरी पीसीसी खत्म हो गई। लेकिन अगर आप दूसरी Overhead Tank की Drawing देखेंगे तो उसके अंदर पूरी Drawing के अंदर यहाँ पर पीसीसी दी है। घबराइए मत, मैं आपको दिखाऊंगा इमेजेस के थ्रू भी किस तरह से ये चीज़ें होती हैं, तो बने रहिएगा इस वीडियो के अंदर। ठीक है, तो इसी तरीके से बेसिकली इसका जो सेक्शन, जो हमारा एक्सकेवेशन होता है वो बेसिकली इसी का सेम तरीके से होता है, इसमें कोई दोहराए वाली बात नहीं है। ठीक है, तो जिस तरह से आपने देखा है सेक्शन का, तो जैसे आप देखोगे तो इस फुटिंग के लिए हमारी सबकी अलग एक्सकेवेशन होगी और यहाँ पर हमारी जो पीसीसी है वो हमारी अलग डलने वाली। जैसे कि मैं आपको एक इमेज दिखाता हूँ तो उस इमेज के थ्रू आप इजीली समझ पाओगे, जैसे कि आप यहाँ देख रहे होगे। ठीक है दोस्तों, तो अब आप इसको देखोगे तो यहाँ पर अगर आप देख पा रहे होगे तो देखिए यहाँ पर सबके लिए हमारी एक अलग अलग एक्सकेवेशन हुआ है, यहाँ पर पीसीसी डाली गई है। देखिए जैसे कि ये आप देखोगे तो यहाँ पर हमारी पीसीसी डाली है, जैसे कि आप ये नीचे देख रहे हो ये हमारी पीसीसी डाली है दोस्तों। ये वाला पार्ट हमारा क्या है, ये मेरा पीसीसी का है। फिर इसके ऊपर हमारा क्या करना होता है, यानी कि फिर इसके ऊपर हमारा यहाँ पर फुटिंग डलेगी। जिस तरह से आप यहाँ पर देख रहे हो कि यहाँ पर हमारी फुटिंग जो है ईजिली यहाँ पर आप देख रहे होगे। ठीक है, और यहाँ पर मेरा जो पेडेस्टल कॉलम है वो हमारा यहाँ आ जाएगा। तो अगर हम इस Drawing की बात करें तो यहाँ पर दो तरीके होते हैं। एक तो हमारा तरीका होता है हम पूरा उसको एक्सकेवेशन करवा लें, फिर अलग अलग फुटिंग के थ्रू हम उसकी पीसीसी करवाएं, फिर उसके ऊपर हम यहाँ पर फुटिंग बनवाएं। तो एक पहला जो हमारा एक्सकेवेशन का तरीका होता है, Drawing के अंदर कुछ ड्राइंग्स ऐसी होती हैं, ठीक है। लेकिन अब अगर हमारी हम दूसरी वाली Drawing के कंपेरिजन की बात करें तो वहां पर जो चीजें होंगी वो थोड़ी सी यहाँ पर अलग होने वाली है और उसको थोड़ा सा समझना भी यहाँ पर आपको थोड़ा सा मुश्किल होगा। लेकिन इस वीडियो के अंदर अगर आप देख रहे हो तो आपके लिए कुछ यहाँ पर मुश्किल नहीं होगा। ठीक है, जैसे कि मैं इसी Drawing की बात करूं तो जैसे कि आप देखोगे यहाँ पर हमारी जो ड्राइंग्स होती हैं वो हमारी सब जगह पर देखोगे आप यहाँ पर अलग-अलग यहाँ पर हमारी जो फुटिंग है यहाँ पर हमारी दी जाएंगी, जो कि आप इसको अच्छी तरीके से ट्रेपेजॉइडल फुटिंग के नाम से आप इसको जानते हो। ठीक है, तो I hope ये चीज आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। हम चलते हैं हमारी दूसरी Drawing की तरफ और उसको अच्छी तरीके से समझते हैं with the help of the images. दोस्तों जैसे कि अब मैं इस Drawing की मैं बात करूं, जैसे दोस्तों ये हमारी एक अलग Drawing है। अगर आप इसका फुटिंग प्लान देखोगे तो उससे ये बिल्कुल अलग है। वहां पर हमारी एक अलग-अलग सेपरेट यहाँ पर हमारी ट्रेपेजॉइडल फुटिंग बन रही थी, लेकिन अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पर एक हमारी बिल्कुल अलग तरीके की यहाँ पर हमारी जो फुटिंग है वो हमारी अलग होने वाली है। जैसे कि आप देखोगे यहाँ पर ये मेरा एक फुटिंग लेआउट प्लान है दोस्तों। अब यहाँ पर हमारी पूरी जो फुटिंग बनी है ये इसको हम कहते हैं सर्कुलर राफ्ट फुटिंग कहा जाता है। जी, इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं सर्कुलर राफ्ट फुटिंग कहा जाता है। तो जिस तरह से आप इसका प्लान देख रहे हो दोस्तों, तो ये जो प्लान है वो मेरा कुछ अलग हो जाएगा।
जैसे कि मैं आपको बताऊं कि ये वाला जो मेरा पार्ट है ये मेरा आउटर डाया का पार्ट हो जाएगा, ये मेरा यहाँ पर ये जो आउटर पार्ट हो जाएगा। और दोस्तों आप यहाँ पर ये जो डॉटेड लाइन देख रहे होगे, जैसे कि ये जो आप डॉटेड लाइन आप देख रहे हैं, जिसको मैं यहाँ पर ब्लू कलर से कर देता हूँ, जिस तरह से आप ये जो डॉटेड लाइन देख रहे हो दोस्तों, ये बेसिकली डॉटेड लाइन्स क्या होंगी, ये हमारी हो जाएगी पीसीसी। क्योंकि उसके अंदर अगर आपने पीसीसी देखा था तो उसके अंदर जो पीसीसी था वो हमारा बेसिकली एक फुटिंग के अंदर, यानी कि एक फुटिंग के नीचे हमारा एक सेपरेट पीसीसी लग रहा था, बट इसके अंदर इस तरह से नहीं होने वाला। इसके अंदर जो हमारी पीसीसी होगी एक्सकेवेशन करने के बाद ऑल ओवर the यहाँ पर हमारी एक्सकेवेशन में पीसीसी होने वाली है। तो अब इस तरह से आप देखोगे तो इसके अंदर ये वाला जो पार्ट है, जैसे कि ये मेरा आउटर डाया हो जाएगा, ठीक है, और आप ये वाला जो पार्ट देखोगे ये मेरा रिंग हो जाएगा, यानी कि जो हमारा रिंग हो जाता है, यानी कि जो हमारी रिंग बीम हो जाती है, ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा रिंग बीम, यानी कि एक उसका आउटर डाया का रिंग हो जाएगा और उसी के साथ साथ उसका जो इनर का जो रिंग बीम का होगा वो चीज़ें आपकी यहाँ पर ईजिली आ जाएंगी। फिक्र मत करिए, मैं आपको इसके इमेजेस भी बताऊंगा जिससे आप आसानी से इस चीज़ को समझ पाओगे। और उसी के साथ साथ एक हमारा यहाँ पर एक इंटरनल जो डाया है वो भी हमारा आ जाता है, जैसे कि जिसको मैंने इस तरह से उसको अलग डिफरेंट कलर से यहाँ पर कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर एक हमारा यहाँ पर चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है। तो ये एक मेरा इंटरनल डाया हो गया जिसकी मुझे 5400 डायामीटर दिया हुआ है इनर का। अगर मैं उसके आउटर की बात करूँ तो यहाँ, यहाँ पर मुझे 9600 mm डाया दिया हुआ है और यहाँ पर हमें जो डाया दिया गया हुआ है, यानी कि जो centre of the ring beam से लेकर जो मुझे डायामीटर दिया गया है वो हमें कितना दिया गया है, वो 7700 mm का डाया यहाँ पर दिया गया है। और उसी के साथ साथ अगर हम बात करें इनर डाया से लेकर जो आउटर हमारा आउटर डाया है उसका जो हमें डाया दिया गया है वो हमारा कितना दिया गया है, वो हमें 2100 का यहाँ पर ईजिली दिया गया है। तो I hope ये चीज़ आपको अच्छी तरीके से चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि किस तरह से हमने यहाँ पर करा है। दोस्तों अगर हम इसी के सेक्शन की बात करें तो I hope आपको प्लान समझ में अच्छी तरीके से आ गया होगा। तो दोस्तों अगर हम इसके सेक्शन की बात करें तो ये हमारा सेक्शन है, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ। तो ये हमारा सेक्शन है। तो सेक्शन अगर आप देखोगे इसका तो किस तरह से होगा, यानी कि इसको मैं कुछ इस तरीके से अगर मैं इसको कट करूं, ठीक है, इस तरह से अगर मैं इसको यहाँ से कट करता हूं तो आपको जो दिखने वाला है वो आपको ये सेक्शन दिखने वाला है। अब मैं बताता हूं कि आपको किस तरह से सेक्शन दिखेगा। सबसे पहली चीज़ दोस्तों, आपको यहाँ पर जो पीसीसी है हमारी वो दिखने वाले, जो कि आपको डॉटेड्स में पार्ट में दिखेगी, यानी कि ये वाला जो पार्ट है आपको अच्छी तरीके से यहाँ पर दिखने वाला है, ठीक है। उसी के साथ साथ अगर आप देखोगे कि यहाँ पर जो डिस्टेंस है, यानी कि जैसे कि आप देखोगे ये मेरा टोटल 2100 था, ये वाला जो डिस्टेंस था दोस्तों यहाँ पर मेरा 2100 था, जो कि जो आपका इनर डायामीटर से लेकर रिंग बीम के इनर पार्ट तक है वो मेरा 900 है। और जो मेरी रिंग बीम की दोस्तों यहाँ पर जो डायमेंशन है वो हमारे यहाँ पर 500 हो जाएगी और इसका जो आउटर पार्ट है वो मेरा 700 यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि आप ये इनर रिंग का जो आप देखोगे तो ये मेरी 500 है, ठीक है। जो मेरा इनर पार्ट है वो मेरा 900 हो जाएगा और यहाँ पर जो मेरा आउटर पार्ट है वो मेरा 700 ईजिली हो जाएगा, ठीक है। तो आई तो इन सबको आप प्लस करेंगे तो ये मेरा अल्टीमेटली 2100 यहाँ से हमारी चीज़ें हो जाएंगी, ठीक है। तो I hope आपको ये चीज़ अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। अब हम बात करते हैं दोस्तों, अगर हम इसकी सेक्शन की बात करें तो अगर हम इधर साइड से बात करें तो ये वाला डिस्टेंस आप देखोगे तो ये डिस्टेंस मेरा कितना हो जाएगा दोस्तों, ये डिस्टेंस मेरा हो जाएगा 700। तो आप ईजिली देखोगे कि यहाँ पर जो आपका बनेगा रिंग ये आपका 700 का बनेगा और ये हमारा ट्रेपेजॉइडल शेप में बनेगा, बट यहाँ पर ये पूरा सर्कुलर में बनेगा, ठीक है, पूरा सर्कुलर में बनेगा, वो मैं आपको बताऊंगा किस तरह से, ठीक है। उसके बाद अब आप देखोगे तो यहाँ पर हमारा क्या आएगा, यहाँ पर हमारा जो ये रिंग बीम है दोस्तों, ये मेरा रिंग बीम आ जाएगा, जो कि आप इसको इस तरह से देखोगे कि ये मेरा रिंग बीम आ जाएगा। फिर उसके बाद आप देखोगे कि जो मेरा इंटरनल जो मेरा पार्ट है, यानी कि जो मेरा 900 का पार्ट है वो हमारा यहाँ पर आ जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो तो ये आपको यहाँ पर इंटरनल पार्ट दिख जाएगा, जो कि आपको कितने का, ये आपको 900 का ईजिली दिख जाएगा, ठीक है। तो I hope I hope आपको ये चीज़ अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। फिर आप देखोगे तो ये जो डिस्टेंस है मेरा 5400 का है, जैसे कि आप इसमें देखोगे तो ये मेरा कितना हो गया 5400। तो अगर आप इसको यहाँ से लेकर यहाँ तक देखोगे तो दोस्तों ये मेरा 5400 ईजिली दिख जाएगा आपको, ठीक है। तो ये जो आपको जो डिस्टेंस है दोस्तों ये आपको कितने दिख गया, ये आपका 5400 हो गया। फिर अगेन आप आओगे तो सबसे पहले आपको क्या दिखने वाला है, अब आपको 900 दिखेगा, फिर 500 की आपको बीम दिखेगी, फिर आपको 700 का यहाँ पर आपको जो उसका दूसरा पार्ट है ट्रेपेजॉइडल का वो आपको दिखेगा। तो आप देखो ये पूरा मेरा पूरा 2100 है, तो ये वाला जो पार्ट है दोस्तों ये मेरा 900 हो जाएगा। फिर जो मेरी रिंग बीम है मेरी 500 की हो जाएगी। फिर यहाँ पर हमारा जो 700 का जो दूसरा वाला स्मॉलर पार्ट है वो हमारा यहाँ पर 700 का हो जाएगा, ठीक है। तो आप इस तरीके से आप देखोगे तो ये जो पूरा पार्ट है हमारा, ये मेरा पूरा डायामीटर हम इस तरह से इसको रीड आउट कर लेते हैं, जो कि हमारा 9600 mm का जो डाया हो जाएगा वो हो जाएगा। अब जो सेंटर टू सेंटर डाया है वो मेरा, यानी कि जो मेरा इनर जो डाया है वो मेरा 5400 का हो जाएगा, जो कि आपको यहाँ पर दिख रहा है। और सेंटर ऑफ बीम से लेकर दूसरी सेंटर ऑफ बीम तक वो हमारा कितना हो जाएगा दोस्तों, वो हमारा 7700 हो जाएगा, जो कि आप इस सेंटर ऑफ कॉलम से लेकर, क्योंकि सेंटर का कॉलम और जो बीम का सेंटर है वो हमारा सेम है, तो यहाँ पर मेरा जो है डिस्टेंस यहाँ हमारा 7700 यहाँ पर हमारा होने वाला है, ठीक है। तो I hope आपको ये अच्छी तरीके से समझ में आई होगी कि किस तरह से हमने इसको रीड आउट करा है। अगर हम इसका दोस्तों यहाँ पर हम बिल्कुल सेक्शन देखेंगे तो देखो आप यहाँ पर देखिए, आप बिल्कुल यहाँ पर एक तरीके से देख सकते हैं कि यहाँ पर जो हमारी पीसीसी दोस्तों हुई है वो हमारी पूरी यहाँ पूरी पीसीसी यहाँ तक हुई है, ठीक है। अगर आप हम उस वाले Drawing की बात करें तो उसके अंदर जो हमारी पीसीसी दोस्तों वो हमारी अलग तरीके की थी, यहाँ यानी कि यहाँ पर जो हमारी पीसीसी थी वो हमारी सिर्फ एक फुटिंग के डायमेंशन में लग रही थी, यानी कि एक फुटिंग से दूसरे फुटिंग के उसमें लग रही थी। यानी कि अगर हम थोड़ा सा कंपैरिजन करें इसमें और उसमें, तो आप देखोगे एक हमारी फुटिंग ये वाली थी, एक हमारी फुटिंग ये वाली थी। तो इसके अंदर इसको मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ, तो इसके अंदर जो हमारी फुटिंग की पीसीसी थी या एक्सकेवेशन थी, ये देखिए मेरा पूरा पीसीसी हो रहा है। लेकिन वहीं आप दूसरे वाले सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर हमारी सिर्फ अलग-अलग सेपरेट सेपरेट यहाँ पर हमारी चीज़ें हो रही हैं, ठीक है। तो ये हमारा ring, ring foundation, annular foundation नहीं होगा जो जिसके अंदर सेपरेट है, बट जिसके अंदर आप ये वाला जो हमारा सेक्शन है जिसके अंदर पूरी पीसीसी होगी वो उसके अंदर हमारा जो सर्कुलर जो हमारा एनुअल, एन्युलर फुटिंग वहाँ पर हमारी होने वाली है। तो I hope ये चीज़ आपको आ गई होगी समझ में। तो दोस्तों अब हम चलते हैं इसके इमेजेस की तरफ कि आप उसको किस तरह से उसको आप समझ पाओगे कि जब ये हमारी कास्ट हो जाती है तो वो किस तरह से हमें यहाँ पर दिखती है, और हम उसमें कंपैरिजन करेंगे कि क्या चीज़ हमारी यहाँ पर रिंग बीम किस तरह से होगी और हमें यहाँ पर जो हमारी एनुलर जो फुटिंग है वो किस तरह से यहाँ पर होने वाली है। तो चलते हैं हमारा जो प्लान है उसके थ्रू और हमारी जो साइट की इमेजेस है उसमें चलते हैं और आपको अच्छी तरीके से यहाँ पर हम समझाते हैं। तो दोस्तों जिस तरह से आप देख रहे होगे हमारी एक हमने यहाँ पर हमारा जो प्लान है वो हमने खोल के रखा है और दूसरी तरफ आप देख रहे होगे यहाँ पर हमारी एक इमेज है। दोस्तों जैसे आप देखोगे कि यहाँ पर जो हमारा एक्सकेवेशन हुआ है, अब एक्सकेवेशन होने के बाद जो हमने पीसीसी करवाई है तो आप देखोगे तो यहाँ पर हमारा ऑल ओवर द पीसीसी यहाँ पर हमारा हुआ है, यानी कि पूरी जितनी भी हमारे यहाँ पर एक्सकेवेशन हुआ था उस पूरी एक्सकेवेशन के अंदर यहाँ पर हमने पीसीसी इस तरह से हमने करवाई है। देखिए ये पूरी हमारी यहाँ पर पीसीसी हुई है, ठीक है। तो जिस तरह से मैंने आपको वाली इमेज भी बताया था जिसके अंदर हमारा सेपरेट हो रहा था, और आप इस तरह से भी आप देख सकते हो कि इस तरह से भी यहाँ पर हमारी पीसीसी होती है, जो कि हमारी जब हमारी फुली जब इस तरह से बेसिकली बनाई जाती है, क्योंकि ये बेसिकली हमारा लोड के ऊपर डिपेंड करता है कि जो हमारा Water Tank का जो लोड है उसके ऊपर कितना Water Tank की कैपेसिटी का बनना, उसके हिसाब से सारी चीज़ें डिज़ाइन होती हैं। वो हमारा काम आता है हमारा स्ट्रक्चरल इंजीनियर का, ठीक है। तो ये चीज़ उसका, उसका काम है, ठीक है। तो यहाँ पर आप अच्छी तरीके से समझ गए होंगे कि यहाँ पर हमें जो पीसीसी डालनी है दोस्तों वो पूरी जो हमने एक्सकेवेशन करवाया है वो पूरा हमारा जो पीसीसी होगा वो हमारा यहाँ पर दिया गया है। अब इसके अंदर जो हम पीसीसी लेंगे दोस्तों वो हम यहाँ से 0.1 जो मीटर है, यानी कि यहाँ से हमें एक्स्ट्रा लेना होगा, यहाँ से 0.1 एक्स्ट्रा लेना होगा, इसको हमें जो डेप्थ है वो हमें यहाँ पर चीज़ें लेनी होती है। जैसे कि आप इस सेक्शन के अंदर भी देखोगे तो यहाँ पर जो हमारा पीसीसी दोस्तों दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, ये 100 mm का पीसीसी दिया हुआ है, 100 mm थिकनेस का पीसीसी दिया हुआ है। तो इसका मतलब क्या है कि जो हमारा पीसीसी होगा उसकी जो थिकनेस है वो हमारी 100 mm होगी, और जो हमारा डायामीटर है वो तो आपको पता ही है कि हमारा कितना mm का डाया था, वो हमारा डाया था 9600 का, और इसके अंदर आपको 100 100 mm दोनों साइड से एक्स्ट्रा लेके चलना होगा। तो यहाँ पर आपका जो हो जाएगा यहाँ पर आपकी चीजें यानी कि 9800 का डाया यहाँ पर आपका हो जाएगा, क्योंकि 9600 का जो हमारा डाया दोस्तों वो हमारा ये वाला डाया यानी कि जो हमारा आउटर डाया वो हमारा 9600 का होगा, ठीक है। तो लेकिन पीसीसी के लिए यहाँ पर आपको दोनों साइड से 100 100 mm एक्स्ट्रा लेना होगा, यहाँ से आपको 100 mm एक्सटेंड करना होगा, इधर से 100 mm आपको एक्सटेंड करना होगा, फिर उसमें आपको यहाँ पर कॉन्क्रीटिंग आपको करवाना होगा, यानी ठीक है, जिसकी हमारी जो अल्टीमेटली जो डाया हो जाएगा वो हमारा यहाँ पर 9800 का डाया हो जाएगा, यानी कि ये जो डाया हो जाएगा दोस्तों जिसमें मेरी पीसीसी की जो लेंथ है ये मेरी हो जाएगी 9800 mm का जो मेरा डाया है वो यहाँ पर मेरा हो जाएगा, ठीक है। तो I hope ये चीज़ आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। तो दोस्तों अब आते हैं हमारे फाउंडेशन की तरफ कि किस तरह से हम उसको रीड आउट करेंगे with the help of the images. दोस्तों यहाँ पर जिस तरह से आप देख रहे होगे कि यहाँ पर हमारा एक पूरा एक प्लान आप देख रहे होगे कि यहाँ पर Drawing के अंदर आप ये पूरा जो प्लान है फुटिंग का किस तरह से है ये मैं ऑलरेडी आपको समझा चुका हूँ, ठीक है। और इन द सेम वे आप साइड वाइज यहाँ पर आप देख रहे होगे कि यहाँ पर किस तरह से जब हम इसको एग्जीक्यूट कराते हैं तो वो किस तरह से यहाँ पर देखा जाता है, ठीक है। तो अब इसके अंदर अगर हम बात करें तो आप देखोगे यहाँ पर, ठीक है दोस्तों एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर जब हम पीसीसी करवा देते हैं तो पीसीसी करवाने के बाद यहाँ पर हमें जो हमारा जो रेडियल बार होता है उसको यहाँ पर देना होता है। तो यहाँ पर हम रेडियल बार दे देते हैं। रेडियल बार देने के बाद यहाँ पर हमें हुप बार देना होता है। हुप बार मतलब जब हमें बार बेंडिंग की हम बात करेंगे तो मैं इसको और अच्छी तरीके से मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। जो हुप बार होता है वो मेरा जो सरकमफेरेंशियल या आप इसको हुप बार कह सकते हो, जो कि मेरा पूरा यहाँ पर लगने वाला है। ये हम आगे जाके जब हम बार बेंडिंग की Drawing रीडिंग करेंगे तो मैं इसके अंदर आपको अच्छी डीपली इसको समझाऊंगा, ठीक है। अभी हम बात करते हैं Drawing की रीडिंग की, तो हम उसमें चलते हैं। अब आप देखोगे यहाँ पर आप इजीली समझ पाओगे दोस्तों, ठीक है। जैसे कि ये मेरा इंटरनल डाया था 5100 का, तो दोस्तों यहाँ पर आप इंटरनल डाया 5100 देख पाओगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो सेंटर टू सेंटर जो हमारा डाया हो रहा था, सेंटर ऑफ बीम से लेकर सेंटर ऑफ रिंग बीम तक, तो दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे तो वो मेरा कितना था, ये हमारा था 7200। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, यानी कि इसके सेंटर से लेकर इसके सेंटर तक हमारा कितना दोस्तों हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा 7200। यहाँ पर हमारी चीज़ें हो जाएंगी। अब उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर जो हमारा आउटर जो आप सरफेस देख रहे हो, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो हमारा डाया हो जाएगा, यहाँ पर जो मेरा डाया हो जाएगा वो आप इजीली देख पाओगे कि 8900 का डाया यहाँ पर हमारा हो जाएगा। यानी कि हम बात करें यहाँ की बिल्कुल आउटर से लेकर उसके आउटर तक की, तो ये मेरा जो हो जाएगा वो मेरा 8900 यहाँ पर हमारा जो डाया है वो उसका यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर आपको ईजिली समझ गए होंगे कि यहाँ पर क्या चीज़ किस तरह से आ रही है, कि जिस तरह से जैसे ये मैं अब करूँ, ये मेरा इंटरनल डाया आ रहा है तो ये हमारा इंटरनल डाया हो गया। अब उसी के साथ साथ अगर हम बात करें कि यहाँ पर हमारा रिंग बीम जो है उसका आप पहचानोगे ईजिली, तो यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको ईजिली रिंग बीम भी यहाँ पर आपको दिख जाएगा, ठीक है। ये, ये यानी कि ये मेरा एक इंटरनल उसका जो डायामीटर हो गया हमारा रिंग बीम का, ये मेरा इंटरनल डाया हो जाएगा इसका, ठीक है, ये वाला पार्ट।
इन द सेम वे जो मेरा इसका जो इंटरनल डाया होगा वो हमारा ये वाला पार्ट हो जाएगा, ठीक है। देखिए मैं बिल्कुल आपको कोरिलेट करके बता रहा हूँ Drawing और हमारी जो इमेज है कि आप लोग को कुछ भी इसके अंदर जो डाउट है वो ना रहे, ठीक है। उसके बाद हमारा जो एक्सटर्नल जो डायामीटर है हमारे रिंग बीम का, तो वो कुछ इस तरीके से हो जाएगा, आप देखोगे, ठीक है। तो यही जो सेम चीज़ है हमारा इधर साइड हमारा जो एक्सटर्नल पार्ट है वो हमारा कुछ इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। तो ये वाला जो पार्ट था राइट से हमारा, ये मेरा इंटरनल डाया हो जाएगा। अब बात आती है हमारी जो हमारा एक्सटर्नल जो हम डाया करेंगे वो हमारा कौन सा हो जाएगा, वो हमारा यहाँ से लेकर ये पूरा मेरा जो एक्सटर्नल डाया है वो हमारा इस तरीके से हो जाएगा। देखिए ये पूरा मेरा यहाँ से एक्सटर्नल डाया हमारा इस तरीके से हो जाएगा। इन द सेम वे जो आप एक्सटर्नल डाया यहाँ पर हो सकता है आप थोड़ी सी दिक-, यहाँ दिक्कत हो, बट यहाँ आप इजीली समझ पाओगे क्योंकि यहाँ पर इमेज में वो चीज़ पूरी नहीं आ पाएगी। तो ये वाला जो मेरा पूरा पार्ट है, तो ये मेरा पूरा पार्ट जो मेरा एक्सटर्नल डाया दोस्तों वो मेरा हो जाएगा, जो कि हमारा कितना हो जाएगा, जो कि हमारा यहाँ पर 8900 का चीज़ें हो जाएंगी, ठीक है। तो आई होप आपको अच्छी तरीके से ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अब दोस्तों हम चलते हैं इसकी कॉन्क्रीटिंग पे दोस्तों, ठीक है, कि अगर हम इसकी कॉन्क्रीटिंग करवाएंगे तो आप देखोगे कि यहाँ पर पूरा ये इस तरह से कॉन्क्रीट होता है, देखिए, ठीक है। तो जिस तरह से आप देखोगे कि यहाँ पर आपको ये सर्कुलर चीज़ें दिखेंगी, ठीक है। तो ये बीच में तो आपका कुछ भी नहीं रहेगा या आपका यहाँ पर कुछ भी आपका नहीं रहने वाला है। जिस तरह से आप इसमें देखोगे कि यहाँ पर बीच में हमारा कुछ भी नहीं रहेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हमारा कंस्ट्रक्शन नहीं होगा, ये खाली रहेगा क्योंकि इधर साइड हमारा कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर हमारी देखोगे आप तो कॉन्क्रीटिंग हो रही है। अगर मैं इसको थोड़ा सा इस तरह से और बड़ा करूँ तो आप देखोगे कि यहाँ पर हमारा पूरी अच्छी तरीके से यहाँ पर कॉन्क्रीटिंग, यानी कि इधर साइड भी कॉन्क्रीटिंग हो रही है, फिर हमारा इस वाले पोर्शन में भी कॉन्क्रीटिंग होगी, फिर हमारे यहाँ पर रिंग बीम में भी यहाँ पर हमारी कॉन्क्रीटिंग होगी, ठीक है। तो दोस्तों जैसे कि आप इस Drawing में देख रहे हो कि यहाँ पर ये वाला जो पार्ट है मेरा 600 हो जाएगा, यानी कि ये पार्ट मेरा 600 हो गया, उसके बाद ये पार्ट मेरा 500 हो जाएगा, तो ये जो मेरा बीम था, रिंग बीम था, वो 500 हो गया, उसके बाद ये मेरा 800 हो जाएगा, यानी कि ये वाला जो आप पार्ट देख रहे हो तो ये मेरा 800 यहाँ पर हमारा हो जाएगा, ठीक है। तो आई होप आपको ये चीज़ें अच्छी तरीके से समझ में आ गई होंगी कि किस तरह से यहाँ पर चीज़ें दिया हुआ है, ठीक है। दोस्तों एक और मैं आपको चीज़ बताना चाहूँगा, अगर आपको हमारा जो Water Tank है और अच्छी तरीके से डीप में समझना है तो जाएं हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड करें और उसके अंदर आप ये जो Water Tank का जो हमारा कोर्स है उसको परचेज कर सकते हैं। उसके अंदर यहाँ पर हमने अच्छी तरीके से डीपली बताया है कि उसका हमारा जो कॉन्क्रीटिंग है वो किस तरह से होगा, बार बेंडिंग शेड्यूल की जो रीडिंग है वो किस तरह से होगी, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ मैंने इतना डिटेल में नहीं बताया है। हमारे कोर्स पे जाएं, और भी सारे कोर्सेज हैं उसको भी देखें, ओवरव्यू करें, अच्छा लगे तो हमारा कोर्स खरीदेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें इस तरीके से होती हैं, ठीक है। तो अब, अब मैं दोस्तों अगर इसकी हम कॉन्क्रीटिंग बताएं, यानी कि कॉन्क्रीटिंग हमने कर लिया, यानी कि अब ये कॉन्क्रीटिंग करने के बाद किस तरह से यहाँ पर ये कास्ट होगा। देखो जिस तरह से आप कास्टिंग होगी तो देखो आप यहाँ पर इजीली समझ भी पाओगे कि यहाँ पर ना हमारा शटरिंग हमारा कहाँ का लगता है। जैसे कि आप देखोगे एक जो मेरा शटरिंग है, एक तो मेरा इधर बाहर साइड लगेगा, ठीक है, यानी कि जो मेरा इंटरनल डायमीटर इधर साइड लगेगा। फिर उसके बाद रिंग बीम का जो इंटरनल जो डाया है और जो एक्सटर्नल डाया है, एक तो मेरा इस इंटरनल डाया के अंदर लगेगा, उसी के साथ साथ यहाँ पर हमारा जो एक्सटर्नल डाया है, यानी कि उसको मैं किसी और कलर से कर देता हूँ, जैसे कि एक मेरा ये एक एक्सटर्नल इंटरनल डाया के अंदर यहाँ पर हमारा आप देखोगे कि यहाँ पर जो हमारा शटरिंग है वो लगाया जा रहा है, और उसी के साथ ही साथ यहाँ पर जो हमारा एक्सटर्नल जो दोस्तों डाया है बीम का, रिंग बीम का, वो भी हमारा यहाँ पर लगाया जाएगा, जो कि आप इजीली तरीके से यहाँ पर देख रहे हो, ठीक है। तो आप देखोगे यहाँ पर हम लगा रहे हैं, देखिए ये पूरी हमारी यहाँ पर शटरिंग लगी हुई है, ठीक है। और एक आखिरी चीज़ यहाँ पर हमारा एक्सटर्नल पार्ट में भी लगाया जाता है, यानी कि जब आप ये यहाँ पर देखोगे आउटर पार्ट में, ठीक है, तो आप देखोगे जो मेरा आउटर जो डाया है, है ना, तो ये हमारे इस आउटर डाया के अंदर भी हमें शटरिंग लगाना पड़ती है। ये जो मेरा आउटर का जो डाया है वहाँ पर भी हमें अच्छी तरीके से यहाँ पर हमें देनी होती है। जैसे कि आप देखोगे यहाँ पर आप इजीली देख पाओगे कि यहाँ पर हमारी शटरिंग भी लगी हुई है, ठीक है। तो ये इस तरीके से कुछ हम यहाँ पर शटरिंग भी इसको हम लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। अब दोस्तों अब हम बात करते हैं कि जब ये कास्ट हो जाता है, कास्ट होने के बाद किस तरह से हमें यहाँ पर वो चीज़ें दिखाई देती हैं। अब आपको ये अच्छी तरीके से बिल्कुल जो हमारी जो Site Image होती है उसके अंदर आपको चीज़ें समझ में बिल्कुल 100% आ गई होंगी, ठीक है। अब आप देखोगे यहाँ पर, तो अगर आप इस चीज़ को ऊपर से आप देखोगे यहाँ से, तो आपको ये प्लान आपको ईजिली समझ में आ जाएगा अब, ठीक है, कि कहाँ पर हमारा इंटरनल डाया यहाँ पर हो रहा था, ठीक है, कहाँ पर हमारी रिंग बीम आ रही थी, जैसे कि ये मेरा अब इंटरनल डाया यहाँ पर हो गया जो कि आपको यहाँ दिख रहा है, ठीक है। उसके बाद आपको रिंग बीम भी समझ में आ गई होगी कि हमारी जो रिंग बीम थी वो हमारी कहाँ लग रही थी, कि ये मेरी पूरी रिंग बीम आ गई है अच्छी तरीके से। ये जैसे आप ये देखोगे उसका इंटरनल पार्ट जो है रिंग बीम का वो भी आपको समझ में अच्छी तरीके से आ गया होगा यहाँ पर। और उसी के साथ साथ जो मेरा एक्सटर्नल बीम था वो भी यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा। और यहाँ पर हमारा जो कॉन्क्रीटिंग जो यहाँ पर हमारा हो रहा है वो भी आपको ईजिली समझ में आ गया होगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर मैं बिल्कुल और थोड़ा सा डिटेलिंग के अंदर जाता हूँ, जैसे कि आप देखोगे यहाँ पर अब आपको बिल्कुल सही तरीके से समझ में आ गई होगी ये Drawing किस तरह से हमने करी है। अब आप देखो कि ये वाला जो मेरा पार्ट है, इसकी जो मेरी थिकनेस दोस्तों ये मेरी 250 थी, तो यहाँ पर जो इसकी थिकनेस हो जाएगी ये मेरी 250 हो जाएगी, ठीक है। अब ये वाला जो मेरा पार्ट है वो मेरा 600 है, यानी कि ये वाला जो पार्ट है हमारा 600 हो गया। अब दोस्तों ये वाला पार्ट तो हमारा हो गया कंस्ट्रक्ट। अब ये वाला जो मेरा पार्ट बचा जो कि मेरा कितना था 400 था, क्योंकि जो मेरी बीम थी वो मेरी 800 थी और ये डिस्टेंस मेरा एट, फोर हंड्रेड था, तो 800 में से 400 जाएगा तो ये जो डिस्टेंस हो जाएगा दोस्तों मेरा ये कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा 400 का, ठीक है। और ये जो डिस्टेंस है मेरा कितने का, ये मेरा 250 का हो जाएगा। अब इन द सेम वे अगर आप देखोगे तो ये जो मेरा डिस्टेंस है ये मेरा कितना हो जाएगा, रिंग बीम का जो डिस्टेंस है हमारा, ये डिस्टेंस हमारा हो जाएगा 500, ठीक है। तो ये मेरा 500 हो गया। इन द सेम वे 400 इधर है तो 400 हमारा इधर साइड भी होगा, इसके अपोजिट साइड भी मेरा उधर 400 होगा। और हम इधर साइड की बात करें, ये वाला पार्ट की बात करोगे तो आपको यहाँ पर 800 ईजिली समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर आपका 800 चीज़ें आ जाएंगी। और यही जो सेम डिस्टेंस है 250 आपका इधर साइड भी आने वाला है, यानी कि इसका जो अपोजिट साइड है, ठीक है। फिर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें कुछ इस तरीके से दिखेंगी, यानी कि यहाँ पर आप देखोगे तो आपको कुछ भी यहाँ पर नहीं दिखेगा। तो आप देखो अब आप यहाँ आ गए हो तो यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं दिखेगा कंस्ट्रक्ट होते हुए। तो ये वाला पार्ट हमारा ये वाला हो जाएगा, जो मेरा इंटरनल डायक है, जो कि आप देखोगे 5100 है, तो ये मेरा 5100 हो जाएगा, ठीक है। ये डिस्टेंस मेरा 5100 हो जाएगा। अब अगेन आप देखोगे तो यहाँ पर अगर मैं इसको थोड़ा सा और साइड में करूं तो यहाँ पर अब आप देखो ये मेरा पूरा जो डिस्टेंस है यहाँ से लेकर यहाँ तक ये मेरा 1900 हो गया, यानी कि अब अगेन ये वाला पार्ट मेरा 800 का हो जाएगा, ये मेरा 500 हो जाएगा। तो दोस्तों ये वाला पार्ट हमारा कितना हो जाएगा, 600 हो जाएगा, ठीक है। तो आई होप अब आपको ये चीज़ें अच्छी तरीके से समझ में आ गई होंगी, ठीक है। तो आई होप आपको इसके अंदर कुछ भी जो डाउट है वो नहीं हुआ होगा कि किस तरह से यहाँ पर हमने जो ड्राइंग रीडिंग है वो किस तरह से देखनी है, कि किस तरह से उसका जो प्लान है वो हमको रीड आउट करते हैं। तो आई होप ये आपको अच्छी तरीके से चीज़ें समझ में आई होंगी। तो दोस्तों ये था आज हमारा वीडियो। तो आई होप आपको ये चीज़ अच्छी तरीके से समझ में आई होगी। तो प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अभी जाएँ, इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत शुक्रिया।